तो आगे सभी बराबर आट वजे सभी पहुच गए है आज जो हम पढ़ने वाले हैं मतलब अभी जो पढ़ने वाले हैं दिन बर से ये मेरा चौथा लाइव है और अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ रिजिट पेवमेंट का कंस्ट्रक्शन प्रोसेस जिसमें हम ल कमेंट करके जरूर बताना यार कि कहां कहां से आप सभी मुझे देखकर बहुत खुशी होती है कि हमारे साथ इतने सारे सिविली इंजिनियर्स जो है वो रोज जुडते है और रोज कुछ ना कुछ सीखने के पीछे रहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना हेलो लो मुझे यह बताई है हेलो सर कैसे हो अनिकेज जी मैं भी एक दम बढ़िया यार कैसा लग रहा हूं नहीं बढ़िया लग रहा हूं ना तो आप सब भी जो है मुझे ऐसी बात कर सकते है शकत जी हाई सर और यार लाइक जरूर करें और शेयर करना ना भूले अपने जितने भी स दोस्त हैं उनके साथ यह लाइव सेशन अभी से शेयर कर दो बस एक मिनिट के अंदर मैं कंस्रक्शन प्रोसेश शुरू करने वाला हूं रिजीट प्योमेंट का तब तक के यार शेयर कर दो ठीक है हेलो गूड इवनिंग शर जी दिवेश जी सोनू चौधरी जी आए अनि कंस्रक्शन प्रोसेश से थोड़ा आगी चलके देखते हैं जानिये रिजीट प्योमेंट की पूरी कंस्रक्शन प्रोसेश पूरी कंस्रक्शन प्रोसेश जानेंगे कौन सी कौन सी लेयर होती है कौन सी लेयर में रेंफोर्समेंट लगाना पड़ता है कौन सी लेयर में रे मैंने बताया था flexible payment में CBR value 5% तक होनी चाहिए सब grade के material की सब्ग्रेट में material कौन से कौन से होते हैं मुरूम होती है soil होती है aggregates होते है stones होते हैं यह सारी चीज़े होती है boulders भी होते हैं तो सब्ग्रेट में यह material तो होता है और उसकी CBR value कितने percent से जादा होनी चाहिए थी flexible में कितना बताया था मैंने comment section में बताईएगा बताईए मुझे जल्दी से कितने percent से जादा होनी चाहिए flexible payment में subgrade की CBR value मैंने बताया था 5% से जादा होनी चाहिए flexible payment में लेकिन अगर मैं rigid payment की बात करता हो तो यहाँ पे subgrade की CBR value 8% से ज़ादा होनी चाहिए, ठीक है, 8% से ज़ादा होनी चाहिए, चलिए सर बहुत बढ़िया, सनी जीने एकदम सही जवाब दिया है, 5% से ज़ादा होनी चाहिए, लेकिन rigid payment में याद कर लेना है, सनी, लोकेश, अब है, दिवेश, आप सभी को कि इसमें rigid payment में 8% से ज़ादा होनी चाहिए, ठीक है, 8% से ज़ादा होनी चाहिए, अगली लेयर देखते है, सेम GSB की लेयर है यार, granular subbase इसमें भी लगता है, जिसका maximum size of aggregate क्या पता है तो मैंने, 75 mm होता है, ठीक है, जिसे drainage लेयर भी कहते हैं हम लोग, अब इसके बाद कहानी बदलेगी, इसके बाद कहानी बदलेगी, इसके बाद आगे बढ़ने से पहले like क करना ना भूले, like करते रही, अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लिजे, क्योंकि 14 तारीक तक रोज लाइव आने वाले हम लोग, रोज एक नए topic के साथ, और कल designing day है, ठीक है, कल designing day में आप लोगों को पूरा designing के बारे में बताया जाएगा, कि एक civil engineer किस तरीके से designing करेगा, ठीक है, शक्षस्त, शक्षस्तर नाम है, उनका वो पूछने से rigid pavement मतलब क्या होता है, चलिए मैं थोड़ा साप लोगों को बता देता हूँ, rigid pavement, जिन लोगों को नहीं पता, उन्हें बताता हूँ, हमारा flexible pavement होता है, bitumen का बना हुआ, और rigid pavement मतलब से, ठीक है, तो rigid pavement pavement पूरा concrete material से बनता है, और flexible pavement मतलब से, अब आप लोगों को bitumen दिमाग में आ रहा होगा, थोड़ा flexible लचीला प्रदात है, और rigid pavement, इसलिए rigid कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो load transfer होता है, वो कैसे होता है, slab to slab होता है, और flexible pavement में load transfer कैसे होता है, grain to grain होता है, ठीक है, तो चलिए अब differentiation ही शुरू कर दिया हो मैंने, तो पहले differentiation के उपर ही बात करते है, notes निकाल लेना है सभी को, ठीक है, pain paper निकाल के तयार रहना है, good evening, good evening, ठीक है, तो चलिए सबसे पहला point लिखते है, कि जो flexible pavement होता है, वो उसकी life 15 साल है, अगर rigid pavement की life 30 साल होती है, अगर flexible pavement की life 15 साल है, तो rigid pavement 35 साल चलता है, उसी के साथ साथ, अगर मैं load transfer की बात करूँ, तो जहां पर flexible pavement में load transfer होता है, grain to grain, वैसे ही rigid pavement में load transfer होता है, slab to slab, ठीक है, अगर मैं बात करूँ flexible pavement की, तो इसका economically यह थोला सस्ता पढ़ता है, economically आता है, यह सस्ता है, लेकिन यह high maintenance है, कौन high maintenance है, flexible pavement, इसक initial cost जो होती है, वो कम होती है, flexible pavement की initial cost कम होती है, लेकिन, initial cost कम होती है, लेकिन, इसका maintenance cost जादा होती है, flexible pavement की, वही पर अगर मैं rigid pavement की बात करूँ, तो initial cost जादा होती है, rigid pavement की, लेकिन maintenance cost बहुत कम होती है, क्या बोला मैंने, एक बार clearly, फिर से repeat कर देता हूँ, आप लोग के लिए कि flexible payment की initial cost कम होती है लेकिन maintenance cost ज़्यादा होती है वही पर अगर मैं rigid payment की बात करूँ तो initial initial cost ज़्यादा होती है और maintenance cost कम होती है ठीक है उसी के साथ साथ अगर मैं night visibility की बात करूँ तो flexible payment की कम होती है night visibility जब आप गाड़ी चलाओगे दूम मचाले करोगे तब हमारी night visibility क्या रहेगी कम रहेगी किसमें flexible payment में लेकिन जब rigid payment में आप लोग गाड़ी चलाओगे तब उसकी night visibility जादा रहेगी तो यह आप लोगो ध्यान में रखना है ठीक है अब GSB के बाद की लेयर लाइक करते चलना है ना subscribe करते चलना है और comment करते रहना है तो मुझे पता रहेगा कि आप लोग में साथ जुड़े वे हो नहीं तो लगेगा मैं अकेले ही हूँ ठीक है अब GSB के बाद अगली लेयर कौन सी है DLC की यहां से हम लोगों को ध्यान देना शुरू करना है DLC का फुल फॉर्म होता है ड्राय लीन कॉंक्रीट क्या होता है DLC का फुल फॉर्म क्या होता है हुआ गिल्सी का फुल फॉर्म होता है हमारा अंब तो अब यह ड्राय लीन कॉंक्रीट होता है तो अब यह ड्राय लीन कॉंक्रीट है इसके बाद भी versión clear है अब इसका नाम dry link concrete क्यों है इसका नाम dry link concrete क्यों है क्योंकि यह सूखा concrete होता है नाम से ही समझ में आ रहा है कुछ सूखा है इसमें moisture मतलब कि इसमें slump नहीं होता पानी जादा नहीं मिलाया जाता इतना ही मिलाया जाता है कि इसकी workability बढ़ जाए और यह easily जो है वो dump किया जा सके placed किया जा सके इतना ही पानी इसमें मिलाया जाता है अगर मैं बात करूँ तो कुछ ही percentage में इसमें मिलाया जाता है पानी ताकि अच्छे से mixing हो पाए इसकी अगली layer अब देखो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना है PPT में यहाँ देखेंगे आप लोग तो अभी आप लोगों को कुछ दिख रहा है अब देखो एक polythene type material आ गया है यह क्या होती है यह होती है आप लोगों की separation membrane separation membrane material कौन सा होता है इसका PVC polyvinyl chloride कौन सा material होता है PVC जो की DLC और PQC के बीच में लगती है यह DLC हो गया और उसके बीच में क्या है separation membrane यह गई और यह आई ऐसी polythene type material होता है PVC sheet होती है polyvinyl chloride size क्या होता है इसका 125 micron से लेकर है ना 125 micron से लेकर 150 micron की होती है यह याद रखना है आप सभी को 125 micron से लेकर 150 micron की होती है ठीक है अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं DLC होगया dryling concrete उसके बाद separation membrane होगी अब इसके बाद एक और layer जो की है PVC layer ठीक है PQC layer अब PQC का full form क्या होता है PQC का full form होता है payment quality concrete क्या होता है PQC का full form payment quality concrete जो की final layer होती है अब इसी तरीके से rigid payment बनाया जाता है क्या होता है सबसे पहले subgrade GSB DLC separation membrane और PQC ठीक है अब PQC का slump होता है as per IRC Indian Road Congress PQC का जो slump है PQC का जो slump है यहीं लिख रहा हूं मैं याद रखना है सभी को PQC का slump कितना होना चीए plus PQC का slump होना चीए 25 plus minus 10 mm ठीक है कितना होना चीए PQC का slump 25 plus minus 10 mm ठीक है इतना होना चाहिए slump ठीक है याद रखना है सभी को एकदम भूलना नहीं है पेन का कलर चेंज कर लूँ किया कितना होना चीए slump कितना होना चीए PQC का कमेंट सेक्शन में बताओ थोड़ी देर पहली बताया हूं 25 plus minus 10 mm याद रखना है इंटर्विव कोश्चन है कंस्ट्रक्शन साइट पर भी काम आने वाला है और उसी के साथ-साथ अगर गवर्मेंट के तियारी कर रहे है तो वहां भी पूछेगा ही पूछेगा ठीक है नमस्ते उदित जी सनी प्यूमेंट कॉलिटी कॉंग्रीट पी बी सी नहीं पी क्यू सी बढ़ाया हूं मैंने बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भै चौधरी जी यहां पर एक सवाल है प्रियराज जी का किसा सेप्रेशन में क्या सब यूज कर सकते है क्या सब यूज कर सकते है पी वी सी शीट यूज कर सकते है पॉलिमलाइल क्लोराइड की शीट यूज कर सकते है पी वी सी शीट यूज कर सकते है जिसका जिसका 125 से लिए 150 माइक्रॉन तक का उसकी ठीकनेस होगी, ठीक है? क्लियर है सबी को, ये तो आगे बढ़ेगे हम लोग, क्लियर होगा तो कमेंट करके बताईए, तो आगे बढ़ेगे हम लोग, ठीक है? कमेंट्स देख रहा हूँ मैं आप लोगों के जैसे जैसे कमेंट करोंगी वैसे वैसे आगे बढ़ेंगे हम लोग सर जी अगर मैनुल कॉंक्रीट लेंग करवा रहे हो तो स्लम कितना नच क्या सवाल पूछा है यार दिल खुश हो गया मेरा इंजिनियर चंदन कुमार गिरीजी का सवाल है कि सर अगर मैनुली करवा रहे हैं मैनुली करवा रहे हैं तो कितना स्लम्प होना चाहिए ठीक है मैं गिरीजी आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप मैनुली करवा रहे हो काम ठीक है मैनुली काम करवा रहे हो तो 40 एक सेकंड भाई हाँ हाँ 40 mm ठीक है आप लोगों का कितना अच्छी अगर आप मैनुवली करवा रहे हो या नीडल वाइबरेटर से करवा रहे हो तो 40 plus minus 10 mm होना चाहिए आप लोगों का अगर आप मैनुवली करवा रहे हो तो आप लोगों का 40 plus minus 10 mm स्लंप होना चाहिए स्लंप भी लिख देता हूं ताकि कन्फूजन ना हो और अगर आप लोग इलक्ट्रोनिक पेवर से करवा रहे हो मतलब मशीन के थ्रू करवा रहे हो ठीक है डायरेकली लिखता हो कन्फूजन जाएंगे बहुत सो कि मशीन से करवा रहे हो ठीक है मशीन से करवा रहे हो मैनुवली नहीं करवा रहे हो मशीन से करवा रहे हो तो 25 plus minus 10 mm स्लंप होना चाहिए ठीक है, मशीन से अगर करवा रहे हो मशीन से अगर करवा रहे हो तो 25 प्लस माइनस 10 mm स्लंप होना चाहिए और अगर आप लोग मैन्वली करवा रहे हो मैन्वली करवा रहे हो, तो स्लंप 40 प्लस माइनस 10 mm होना चाहिए इंजिनियर चंदन गुमार जी क्लियर है अभी मशीन क्या है मशीन मतलब जो इलेक्ट्रोनिक पेवर मशीन होती है आप लोगों ने देखा होगा कॉंक्रीट को प्लेस करने वाली जिसके अंदर पहले से वाइबरेटर्स लगे होते है मैनुली का मतलब होता है कि कितना पानी कीतिना पानी उसके अंदर मवजूद है वह हम लोग CHECK करते है स्लमTEST से स्लम कोन सट मेरा YouTube पे भी विडियो है वो जाके जरूर देखे इंघर किसी को नहीं पता होगा सब्सक्राइब बताएब drawing में mention होगा layer की thickness कितनी रहेगी layer कि अगर मैं thickness की बात करूँ तो यह आप लोगों को TCS drawing में बताया जाता है यह TCS drawing में लिखा और एगा कि layer की thickness कि फिक्ती होनी चाहिए ठीक है layer की thickness आपको TCS drawing में बताये जाएगी चलिए आगे बढरते हैं हैदर अली जी कोई डाउट है तो बिलकुल आप पूछ सकते हैं ठीक है क्लियर है सर क्लियर है सर हैदर जी बताइए क्या डाउट है आपको कमेंट करिए ठीक है तो आगे बढ़ते हम लोग और स्टील बार्ट के बारे में थोड़ा सा समझते हैं अब यहाँ पर आप लोगों बार दिखे रही है अब आप लोग सोचलेंगे सरीब बार्ट जो निकली यह शूरी की और भी है घ्रीन की यह यह इसलिया है क्योंकर इनके ऊपर लीपोकुसी कोटिंग की गई है क्यों है ये green क्योंकि इसके उपर epoxy coating की गई है ये green क्यों है क्योंकि इसके उपर epoxy coating की गई है कौनसी coating epoxy coating सिपऊपőक्सी कोटिंग की गई है ये हमारी डॉवल बार है टीक है यह हमारी दॉवल है और इसके उपर इप्सकी कोटिंग की गई है इपाउक्सी कोटिंग से क्या होता है क्रोजन प्रूफ हो जाती है हमारी बार्स इप 모든 सिकल्ण बहुत सारा सरीया हरे-हरे कलर का भी लगा होता है बिल्डिंग में आप लोग क्या सोच्टे ग्रीन बिल्डिंग बन रही है नहीं नहीं वह एक आपॉक्सी इन वह पॉक्सी लगते हैं तो अब यह बार को कहते क्या है सबसे कि पहले यह बड़े डाया की बार दिखरी है आप लोगों को जो इस तरफ लगी वै था जो लगी वी ट्रांसवर्सक्राल चाहसे को लिपए खिचिया लिखते रहना है अब इसके बाद अगली पिपिटी के तरफ चलते हैं पर इसमें किसी भी तरह का आप लोगों को लक्स और रिब्स नजर नहीं आएंगी एकदम प्लेइन बार रहेगी हरी इसलिए क्योंकि इसके उपर इपक्सी कोटिंग की गई अब इसका जो ग्रेड है वह S240, S240 इसकी yield strength है, इसका grade होता है हमारा 240 MPa की होती है ये, अब बहुत सारे लोगों के सवाल होंगे कि सर, वो सब ठीक है लेकिन ये तो बताओ कि ये कितने डाया की लगेगी, कितने ठीकनेस पे लगेगी कितने spacing पे लगेगी तो अगर आप लोगों को भी जाना है तो comment करके बताओ पहले, ठीक है ठीक है, ठीक है प्रियर आज जी बोल रहे है, 32 डाया का जरूरी नहीं है सर, हर layer में 32 डाया की लगेगी, बताओंगा मैं अभी आप लोगों को ठीक है सर, highway ground to top तक कितने foot होता है ऐसा नहीं है सर कि कितने foot का होगा, वो थीकनेस में maintain करेगा, कि आपके TCS में कितना थीकनेस बताया गया है, ये सारी layers जो मैंने बताई उनका, उसके base के उपर रहता है जानना है सर, जी सर बताईए 16 mm, 32 mm, विवेक पनवार जी चलिए, समझते हैं तो यहां पर आप लोगों को एक IRC का जो है वो table नजर आ रहा है जो कि ये बता रहा है कि कितने mm डाया की आप लोगों को बाहर लगा नहीं है कितने mm डाया की आप लोगों को बाहर लगा नहीं है ठीक है, अगर आपका 200 mm का थीकनेस है अगर 200 mm की थीकनेस है अगर आपकी 200 mm की थीकनेस है किसकी थीकनेस है, PQC की PQC की PQC मतलब pavement quality concrete की pavement quality concrete की slab थीकनेस इतनी है, 200 mm है तो आपको 25 mm डाया का क्या लगाना है, dowel bar जिसकी length होंगी 450 और उसकी spacing होंगी 300 ठीक है, spacing मतलब अगर ऐसी बार लगी वी है तो ये spacing हो गई ठीक है, ये spacing हो गई तो ये कित्ती होगी 300 mm 300 mm की दूरी पे लगेगी dowel bar clear है सबी को एकदम ध्यान देना है क्या बताया मैंने क्या बताया मैंने अभी आप लोगों को कि अगर 200 mm ठीकनेस होगी slap की, तो 25 उसका diameter रहेगा हमारा जो diameter रहेगा अगर ये बार है तो इसका ये जो diameter है वो कित्ता रहेगा 25 mm ठीक है, 25 mm diameter रहेगा length कित्ती रहेगी 450 length मतलब यहां से लेके यहां तक की जो length रहेगी वो ठीक है, spacing मैंने बता दी तो इस तरीके से आप लोगों को ये समझा, screenshot लेके रख लो भाई interview question है एकदम ध्यान से screenshot लेके लगना है note down करते वह रहना है मयूर साहू जी मयूर जी का कहना है कि sir PQC को एक बार और बताइए ना भाई पीछे करके देख लो PQC मतलब होता है payment quality concrete क्या होता है PQC मतलब payment quality concrete जिसका maximum size of aggregate होता है 32.5 mm का, ठीक है अभे चौधरी दी यादो यादो जी epoxy coating बचाने के लिए हम लोग यूज़ करते क्या बात है अभे चौधरी जी बहुत बढ़िया sir मेरा एक सर्वे से related question है अगर हम super elevation portion पर subgrade के लिए level place करना है तो process बता दीजी अगर possible हो तो please बिल्कुल बताओं यार मैंने super elevation के उपर एक video भी बनाया हुआ है लेकिन अभी हम continue में जो है डॉल बार पर चल रहे है तो इसी topic पर रहना चाहूँगा मैं बिल्कुल ठीक है no out का एक question है कि what is different between dowel bar and tie bar भाई बहुत बढ़ा difference है एक तो लगती अलग जगा है दूसरा diameter अलग होता है तीसरा ये plane होती है और वो होती है हमारी deform bar ठीक है उसमें भी plane लगती है लेकिन ज़हते डिफॉर्म बार यूज़ करते है चलिए आगे बढ़ते हैं तो धाईससो mm का अगर slap thickness रहा तो 32 mm का डाया लगेगा 450 की length रहेगी spacing 300 ही रहेगी 300 mm का अगर slap thickness रहेगा तो 38 mm का डाया लगेगा 500 उसकी length रहेगी और 300 mm उसकी क्या रहेगी spacing spacing change नहीं हो रहेगاي spacing change नहीं हो रही है थ्यान रखना है आप लोगों को सर वीडियो नहीं हटेगा ठीक है वीडियो नहीं हटेगा आप लोगों को बाद में दिखता रहेगा ये ठीक है चिंता नहीं करनी है ठीक है तो और सवाल पूछो या डॉवेल बार से रिलेटेड कमेंड में डॉवेल बार से रिलेटेड सवाल पूछेंगे सभी हाइवे बार में कित्ते एमेम के बार लगेंगे यह देखो लेंथ लिखिए चारसो पचास एमेम के यहां पर 500 mm के अगर 38 mm गड़ाया है तो 500 mm के सवाल पूछना है बिल्कुल सर 300 mm की अब यह 300 mm की स्पेसिंग जो है वो कहां से है बहुत अच्छा सवाल पूछे हो यार जैसे समझ लो यह PQC है ठीक है PQC है तो अब यह PQC के यहां से 300 mm पहली बार लगेगी यहां से 300 mm फिर 300 mm फिर 300 फिर 300 और 300 यहां से छोड़ देंगे ठीक है क्लियर है अभी बहुत बड़िया यार बहुत अच्छा सवाल था ठीक है यह भी एक बहुत अच्छा सवाल है अभीशेक राहुल यादो जी का कि डावल बार में कवरिंग क्यों करते है बिल्कुल बताओंगा सर्व ठीक है चलिए यह भी एक बहुत अच्छा सवाल है आप लोगों ने देखा होगा कि डावल बार में कवरिंग की जाती है अब उस covering को उसे plastic sheet covering कहते है उसका reason ही होता है क्योंकि जो हमारी dowel bar होती है समझ लीजे ये PQC है इसके अंदर से निकली dowel bar तो यहाँ पर हलका सा एक covering की जाती है यहाँ पर plastic sheet से covering की जाती है उसका reason ही होता है कि जो अगला slab इसमें joint होने वाला है ठीक है अगर उसमें किसी भी तरीके का thermal expansion होता है और वो shrink होता है या तो वो expand होता है तो वो sheet के वज़े से वो आसानी से expand और shrink हो पाए thermal expansion के वज़े से ठीक है और भी कोई question होगे तो पूछ सकते है डॉवल बार से related बहुत अच्छा लगा मुझे यह question पूछा तो आपने other grade use किये डॉवल बार की length spacing dia change होता है क्या actual में यह जो है यह IRC से related है ठीक है यह IRC की cutting है ठीक है IRC की cutting है SP 2015 की ठीक है तो इसलिए जो है यही से मैंने आप लोगों को बताया है directly तो इसका जो cut out है यही use किया जाता है यह आपको morph में भी नजर आएगा ठीक है morph में भी यही table same table नजर आएगा morph और IRC की ही cutting है यह ना तो यही use करना है आप लोगों को highway construction के time पर तो dowel bar से आगे बढ़ते हैं एक और बहुत अच्छा सवाल यार आज का topic लंबा जाने वाला है लग रहा है मुझे बहुत अच्छे अच्छे सवाल आ रहे है ठीक है तो चलिए इसके बाद tie bar होती है वो deform bar होती है जिस एफ़ी 500 जिसका grade होता है एफ़ी 500 जिसका grade होता है ठीक है कि दिवेश मौरिया जी मैं बिलकुल बताऊंगा कि किस किस direction में placing होती है डॉल बार की ठीक है ठीक है बिलकुल बताऊंगा घबराने की बात नहीं है अभी हूँ मैं आपके साथ ठीक है अगर slap thickness 150 mm की है तो 8 mm का या 10 mm का डाया यूज़ कर सकते हो प्लेन बार रही तो इतना लेकिन प्लेन बार यूज़ नहीं की जा रही है प्लेन बार बहुत कम यूज़ की जाती है प्लेन बार यूज़ नहीं की जा रही है सिर्फ डिफॉर्म बार यूज़ की जा रही है अभी तो आप लोग यहीं पढ़िए ठीक है डिफॉर्म बार स्क्रिंशॉट लेके रखी आप लोग विल्कुल यूज़ कर सकते है सर सीमेंट रोड के उपर एस्फाल्ट का मैं बताओंगा आगे के सेशन में अगर कभी मैं वीडियो भी ज़रूर बनाओंगा बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक दे दे रहे हैं आप लोग मुझे वीडियो बनाने के लिए जरूर बनाऊंगा मैं इस पर वीडियो ठीक है और एक होती है नॉर्मल बार जो आप लोगे ने देखा होगा स्चील बार जो होती है उसमें लक्स ह कर रिफ ऱहाई है तही एस प्लेन ऋती है उस पर किसी भी तरीकिक रहे की लक्स और रिफ नहीं बनाई जाती जो आप building में देखते हो बार वो होती है deform बार ठीक है और वो ही use करनी है यहाँ पर ठीक है तो मैं पढ़ा रहा था tie bar tie bar में 150 mm का अगर slap thickness रहा तो इतना उसकी spacing लेंगे minimum length उसकी इतनी रहेगी और इतना डाया रहेगा तो यह अभी आप लोग पढ़ लिजे ध्यान से और कोई question होगा tie bar related तो पूछिए comment section में जल्दी जल्दी पूछना है चलिए बहुत बढ़िया प्रियदर्शन कुमार जी तो अब चलते हैं और direction के बारे में समझते हैं ठीक है direction देखेंगे सभी जैसे समझ लो यह PQC है आपकी ठीक है जैसे समझ लीजे यह PQC है आपकी ऐसी PQC बन रही है ठीक है PQC payment quality concrete है ना तो अब इसमें जो double bar लगेगी वो इस तरीके से लगेगी ठीक है यह क्या हो गई यह हो गई आपकी double bar यह गई आप लोग की double bar और जो यहां लगेगी यह गई आप लोग की tie bar अब tie bar क्यों लगाते हैं क्यूंकि समझ लो क्योंकि समझ लो जैसी यह 6 मीटर है और आपको 12 मीटर का रूट बनाना है तो आपकी मशीन ने 6 मीटर कास्ट की और आगे चलके आपको 12 और 6 मीटर का रूट बनाना है तब यहां पर हम लोग tie bar छोड़ देंगे ताकि जो अगला pavement इससे चिपक के आने वाला है उसके बीच में अच्छे से tie हो अच्छे से बंधे वो एक दूसरे से और इसी को अगर कोई जैसे यह नया यह जो है old concrete हो गया इसके बाद यहां पर new concrete आने वाला है ना न्यू concrete आने वाला है तो यह दोनों के बीच में joint बन गया ना और उस joint में क्या दी हम लोगों ने टाय बार तो इस joint को क्या बोलते construction joint कौन सा joint बोलते construction joint यह भी बहुत ज्यादे इंपोर्टेंट है भाई पढ़ते रहना है समझते रहना है कि ठीक है कि सर क्या पूछ रहे हैं इंजिनियर वैगविंजर जी सर आप सिब से पहले आई एस कोड़ सिखाओ कराओ ई-इस कोड़ भी सिखाएंगे हम लोग बिल्कुल को है श कर सकते हो यह यांपे बहुत कोई नहीं एक टेक है回去 350 वी यूज कर सकत्य हो तो यह हो गई ताय बार यह हो गई डॉवल बार और कोई question है किया और यहापे भी आएगा तो यहापे गर ऐसा आप्धेल बार देंगे हम लोग ध्यान देना है अप लोगों को ठीक है किश्टे – तैंप्रेचर कौन सा टैंप्रेचर की बात करे जो आप अगर टैंप्रेचर की बात करूं तो PQC की जो कास्टिंग की जाती है वो ठ्रिफर किया जाता है कि 30 degree Celsius के इसमें हम लोग कास्ट करें PQC को 30 degree Celsius में हम लोग PQC को कास्टिंग करते हैं ठीक है PQC की जो कास्टिंग करनी चाहिए वो 30 degree Celsius में करनी चाहिए ऐसा बोला जाता है IRC में भी लिखा है PQC road की life एक तरह से बोला जाता है कि एकदम low maintenance में 30 years की होती है प्रियराज जी तो यह old concrete यह new concrete बीच में आगे हमारा construction joint यह होगी टाय बार यह होगी डॉवल बार clear है सभी को placing भी clear हो गई तो बढ़िया बहुत बढ़िया आगे चलते हैं और यार यह detailing आप लोगों को कल designing day है कल designing day में सुबह 10 बजे उसके बाद 2 फैर 1 बजे शाम 5 बजे और रात 8 बजे फिर से हम लोग लाइब आने वाले है designing day के लिए तो आप लोग जरूर कल भी जो है वो आईए और जाद जादा लोगों को बताईए जो लोग आज जॉइन नहीं कर पाए होंगे उनके साथ भी जरूर शेयर कर देना ठीक है अब इस construction week आप लोगों को एक gift भी मिलने वाला है और वो gift क्या है थोई देर में बताता हूँ लेकिन gift कब मिलेगा जब आप पढ़ना शुरू करोगे या फॉर कॉप्स बिल्डिंग या highway या ctc या sdo कहीं पर भी आप पढ़ना शुरू करोगे तो ये gift आप लोगों को मि जाएगा यह gift कब तक मिलेगा भाई 14 February तक मिलेगा construction week है 14 February तक आप लोगों को मिलेगा और gift में यह gift में आप लोगों को start-up friend मिलेगा आप यह startup friend क्या है वो जानने के लिए call करना है 9-111-01234 पर क्या करना है call करना है 9-111-01234 और समझना है और उन से पूछना है कि भाई य साटा फ्रेंट क्या है ठीक है और यह सारी चीज़े सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है यह सारी चीज़ें क्यों सीखना जरूरी है यह बताना चाहूंगा मैं ताकि आप लोग भी ऐसी अच्छी construction companies में जाके placed हो जाए अपना career secure कर सके और कैसे कैसे इन construction companies में आप placed हो सकते हो यह सारे certificates की मदद से क्योंकि construction companies क्या मांगती experience और certification certification है आप लोगों के पास आप लोग जाए direct और बोलिए कि सर हम सिविल गुरुजी से certified है हम लोगों आप लोगों से कल भी हम लोग मिलने वाले है सुबा दस बजए दो फैर एक बजए शांपाज बजए और रात आठ बजए designing day के लिए तो सभी को मिलना है अभी से share कर दीजिए बता दीजिए कि हम लोग और कब तक live आने वाले है 14 February तक रोज live आने वाले है यही चार टाइम पर तो आप लोगों को आना है सीखना है और आगे बढ़ते रहना है तो जाते जाते आप लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरु जी के साथ सिविल की बात गुरु जी के साथ